को इस तरह को इस सालुपसन करेंगे इस साइट में आ है एप्लस भी को दो पार्ट में स्प्लिट कर लेंगे इस तरह से A by A x minus 1 में B को इस साइड में लिखा जाएंगे अब इधर A बचा अब B by B x plus 1 को minus 1 को इधर ले जाएंगे तो जगा B by B x minus 1 अब इनका LCM लेना है तो A x minus 1 यहाँ पर LCM होगा A से 1 multiply होगा और B से A x minus 1 multiply होगा तो यह होजगा A B x minus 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 plus B होजाएगा ठीक है equal to B x minus 1 यह A into B x होजगा A B x minus A minus B अब RHS वाले टर्म को यह लिखाएंगे इसको एरंच करके लिखेंगे A plus B minus A B x upon A x minus 1 equal to इस head में इसको लिखाएंगे तो minus हो जाएगा A B x minus A minus B by B x minus 1 equal to 0 अब अगर मैं यहाँ से minus common ले लूँ तो यह term पुरा इसके यह से बन जाएगा ठीक है A plus B plus A plus B minus A B x by A x minus 1 यहाँ मैं मैंने स्कूमन ले रहा हो तो यह प्लस हो जाएगा तो यहाँ मैंने से हो जाएगा प्लस A minus B हो जाएगा प्लस B और और A B x मैं आ जाएगा माइने से भी एक्स अब फोन B x minus 1 equal to 0 अब दोको इसका भी नियुमेरेटर इसका नियुमेरेटर दुनों सेम हो गया है उसको कॉमन ले लेंगे A plus B minus A B x कॉमन ले लिए तो अब यहाँ पर क्या बचेगा 1 by A x minus 1 1 by A x minus 1 plus 1 by B x minus 1 equal to 0 अब 0 से कंपेर करने दो रोगो A plus B minus A B x equal to 0 A B x कॉइधर ले जाएगे तो A plus B equal to A B x x का value हो जाएगा A plus B by A B ठीक है और इसमें अगर कंपेर करेंगे 1 by A x minus 1 equal to plus 1 by B x minus 1 equal to 0 1 by A x minus 1 equal to minus 1 by B x minus 1 अब cross multiply करेंगे इसको तो B x minus 1 equal to minus A x plus 1 minus A x को इसको इस्याट में लेक आएगे तो B X plus A x equal to one plus one इन दोने इन्व कमण ले ले लेंगे A plus B बचेगा यहां है तू A x equal to two by a plus B ठीक है बाले कर दो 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 प्राव कर दो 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 आग्राव कर दो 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 आहा है